आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ यह क्या है, ओके, देख लेते हैं options क्या दिये गए हमारे पास एके करके, option A preposition, तो preposition क्या होता है basically, preposition tells, यह क्या बताता है distance बताएगा distance बताएगा किसी भी object की, यह location बताएगा location okay, examples ले सकते हम ज़दे कि ever okay, ever below etc okay, अब option B देख लेते हैं, हमारे पास option B क्या दिया है, option B add verb, add verb क्या होता है add verb होता है, it specify verb, okay, it specifies verb यह क्या करता है, verb को specify करता है okay, कैसे, की for example example, example एल देख, she runs fastly okay, तो देखो, run हमारे, क्या हो गया? verb हो गया, okay, लेकिन वो कैसे दोड़ता है, वो क्या होता है? fastly दोड़ता है, तो इसने क्या क्या वर्ब को specify कर दिया, और कुछ ट्रिक भी होता है, एक ट्रिक होता है, एक ट्रिक होता है पुट अप करके answer find करते हैं, जिस भी question में इनका answer मिल जाए, उसमें adverb present होता है, यह ट्रिक होता है, एक ट्रिक होता है, एक ट्रिक को identify करने का, अब और भी option दिये गए है, option C, adjective, adjective क्या होता है, adjectives are the words that adds details to noun, okay, यह क्या करते है, details add करते हैं, noun में, okay, adds details to noun, for example, example क्या ले सकते है, she is a pretty girl, she is a pretty girl, okay, अब girl कैसी है, pretty है न, सुन्दर है, तो adjective है न यह, मतलब कि जो noun है, इसको specify कर रहा है, तो इसको बोलते adjective, okay, अब हमारे पास जो fourth option दिया गया है, वो क्या है conjunction, conjunction क्या होते है, यह क्या करते हैं, यह क्या करते हैं, दो sentences को add on करते हैं, जैसे कि कौन से words हो गए, जैसे कि and हो गय गया, okay, therefore हो गया, यह words add करते हैं, दो sentences को, okay, तो हमने देख लिया कि proposition क्या होता है, adjective क्या होता है, अब question में क्या पूछा है, they arrived soon after, तो यह जो after है, basically proposition होता है, अगर हम अलग से बात करें, पर जो part of speech होती है, वो question में, मतलब कि जो sentence है, उसमें put होती है, उसके बाद हम define कर प जो correct answer हो जाएगा, वो option B हो जाएगा, क्यों हो जाएगा, क्योंकि they arrived soon after, okay, तो question के context में देखें, तो यह question बन सकता है, they arrived when, okay, when का answer क्या हो गया, कि soon after, okay, that's why हमारा जो correct answer हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, option B हो जाएगा, क्योंकि कोई word है, उसका खुद का meaning नहीं होता, व और इसी से हम डिसाइड करते हैं कि कोई सी पार्ट आप स्पीच है ओके सो करेक्ट आंसर इस ओप्शन भी थैंक यू